अज़ा कुछ लोगों की व्यथाएं खतम नहीं होती और कुछ लोगों के पास व्यथा आती नहीं है व्यथाएं खतम किसकी नहीं होती जो मनमर जी के बहाने बनाई रहते हैं आज ये व्यथा आज ये व्यथा आज ये व्यथा बहाने जो बनाते हैं उनके पास व्यथा भी बहाना बना बना करके आती रहती है हाँ इसलिए कभी जूट बोल करके बहाना मत बनाओ की ऐसा हो गया बस बहाना बनाने के स्थान पर आप भगवान के दिवाने हो जाओ बस इसे सुन्दर और कुछ नहीं होगा अगर बहाना बनाना ही है तो भगवान की कथा सुनने का बहाना बनाओ बहाना बनाना ही है तो भगवान के सत्संग में जाने का बहाना बनाओ